तो तो चलिए दोस्तों, आप लोग का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। और जो इस चैनल पर नहीं आए हैं, जो है पहली बार आए हैं, तो प्लीज़ उसको शेयर और सब्सक्राइब कर देंगे, क्योंकि इस चैनल पे जो है आपको RRB NTPC हो, हर क्षेत्र को गवर्नमेंट जॉब की जो तैयारी कर रहे हो सबका जीके कंप्लीट करवाया जा रहा है। सारे के सारे बुक आपको जो है कंप्लीट करवाए जाएंगे, वो भी 2024 का अपडेट रहता है। आप कमेंट भी कर सकते हैं कि आप किस, अ, किस चीज़ की तैयारी कर रहे हो, किस गवर्नमेंट जॉब की, ताकि आप उसका बुक आप कमेंट करें, उसको भी कंप्लीट करवा दिया जाएगा। तो अभी क्या चल रहा है कि लूसेंट अभी आपका चल रहा है और लूसेंट में आपका चल रहा है केमिस्ट्री। जैसा कि एक से लेकर बारह लेसन तक आपका पूरा हो चुका है। इससे पहले आपका धातु भी हो चुका है, अब बचा धातु, फिर इसके बाद कार्बनिक रसायन बच जाएगा, फिर आपका केमिस्ट्री कंप्लीट हो जाएगा। अब करते हैं बात कि केमिस्ट्री जो नहीं देखे होंगे एक से लेकर अभी तक कोई वीडियो नहीं देखे हैं, जो पहली बार अभी देख रहे होंगे, तो जो अभी पहली बार देख रहे हैं तो बात है कि जाइए मेरे चैनल पे जाइए, प्लेलिस्ट इसका मिला हुआ रहेगा, लूसेंट केमिस्ट्री करके लिखा हुआ है, जाकर आप पूरा देख सकते हो, ठीक है। और कहीं कोई कुछ डाउट होने वाला नहीं रहेगा तो कमेंट जरूर करेंगे आप, और आप बुक का भी नाम कमेंट करेंगे कि आपको किस बुक की तैयारी करनी है। और साथ में आपको बता दें कि आप यदि आरआरबी के साथ, यदि आप किसी की भी तैयारी कर रहे हैं, एसएससी की भी कर रहे हैं या बिहार एसएससी की भी कर रहे हैं, या फिर यूके का हो गया, यूपी का हो गया, किसी भी स्टेट की आप तैयारी में कर रहे हो, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, जिसमें साइंस आती है वो ज़रूरी है कि इसको पढ़ लें आप, काफ़ी है और इससे ज़्यादा कुछ आने वाला नहीं है। तो इसी बात पे इसको जूम करते हैं और बस आपको मेरे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करते रहना है। धातु और उनके यौगिक को यहाँ स्टार्ट करते हैं और फिर इस, इस बुक को ही कंप्लीट करते हैं, फिर इसके बाद एक लेसन बचेगा। तो इसी बात पे हाइड्रोजन की खोज किसने की थी, आपको जो है यहाँ दिया हुआ है, तो कैवेंडिश ने यहाँ की थी। सूर्य का लगभग सत्तर परसेंट भाग निम्नलिखित में से किससे बना होता है, तो आंसर हो जाएगा आपका हाइड्रोजन से बना होता है। कौन सा तत्व ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में उपलब्ध है, तो आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन उपलब्ध है। सामान्यतः निम्न में से किसे भविष्य का इंजन इसमें कहा गया है, तो आंसर है हाइड्रोजन, यहाँ आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन कहा गया है। वही नेक्स्ट पे बात करते हैं कि तत्व जो अम्लों का आवश्यक तात्विक घटक है, तो यहाँ है हाइड्रोजन ही है। वह तत्व जिसका परमाणु क्रमांक परमाणु भार दोनों एक समान होता है वो, वो हाइड्रोजन का होता है। हाइड्रोजन के समस्थानिक की संख्या कितनी होती है, तो यहाँ होती है तीन होती है। निम्नलिखित में से कौन सा हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है, तो यहाँ बात है कि ओजोन का नहीं है। ये आठ गो में से आपका यदि कोई एग्जाम अभी या प्रैक्टिस सेट दे रहे होंगे तो एक नए क्वेश्चन इसमें पक्का आया होगा, वो भी आपको बता दें, तो इससे सेवन लेसन का पक्का आया होगा, ये बहुत ज़्यादातर आता है, ठीक है। तो बात करें नाइन कि निम्नलिखित में कौन सा हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है, तो यहाँ हाइड्रोजन की बात करें तो इट्रियम नहीं है, लेकिन ऊपर क्या पूछ रहा था कि हाइड्रोजन का समस्थानिक किसमें से बोला है, नहीं है, तो ये था इसका ओजोन, ठीक है। और इसमें कौन नहीं है आपका, इट्रियम नहीं है।
तो है क्या तीन ही गो है आपका, प्रोटेरियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटेरियम, और उसकी ज़्यादा कुछ ऑप्शन देता है तो उसको नहीं मान लेंगे आप। ट्राइटेरियम किसका समस्थानिक है, जैसे कि आपको इसमें पहले बता दिया हाइड्रोजन का है, तीन गो था। हाइड्रोजन का रेडियोधर्मी समस्थानिक यहाँ बोलना है आपको, तो यहाँ ट्राइटेरियम आपका हो जाएगा। निम्नलिखित में से धातुओं में कौन सी धातु नमक के तनु अम्ल की क्रिया में हाइड्रोजन गैस नहीं होती है? तो यहाँ आंसर आपका सी हो जाएगा। जब रक्त तप्त लोहे के ऊपर भाप गुजारी जाती है तो कौन सी गैस प्राप्त होती है? तो यहाँ तेरह का आंसर आपका सी हो जाएगा, हाइड्रोजन गैस निकाली जाती है। नेक्स्ट है कि क्या सभी एसिड धातुओं से अभिक्रिया कर हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं, यहाँ पूछा जाए या बताया जा रहा है, तो आंसर हो जाएगा आपको यहाँ सी हो जाएगा आपका, ठीक है, कि हाइड्रोजन गैस यहाँ जो है उत्पन्न करते हैं। वही नेक्स्ट की हम बात कर लेते हैं कि निम्नलिखित में कौन सी अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप हाइड्रोजन गैस का विमोचन नहीं होता है, तो आंसर हो जाएगा पी बी पेरिस प्लास्टर में जल मिश्रित करने पर। नेक्स्ट यहाँ सोलह पे आते हैं कि वनस्पति घी जो है निर्माण के लिए कौन सी गैस प्रयुक्त होती है, तो आंसर हो जाएगा सी हाइड्रोजन होती है। खाना पकाने के तेल को किस प्रक्रिया के द्वारा वनस्पति घी में परिवर्तित किया जा सकता है, तो यहाँ हो जाएगा हाइड्रोजनीकरण विधि द्वारा, ठीक है। कहीं कुछ डाउट तो हो नहीं रहा होगा, आप एकदम पढ़ते जाएं देखते जाएं, किताब बगल में है तो भी सही है, आप सुनते रहें एक न्यूज़ की तरह, अब याद हो जाएगा। हाँ, यदि जिनका, जिनके पास बुक नहीं है तो उसको भी टेंशन नहीं लेना है, एक teligram का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के नीचे, आप जो है जाकर teligram से जुड़ जाएगा, पीडीएफ आपको वहाँ मिल जाएगा, पीडीएफ भी सामने आप रख सकते हैं, एक मोबाइल में पीडीएफ, एक मोबाइल में आपका ये वीडियो रहेगा, नहीं तो कंप्यूटर है, कंप्यूटर में सुनिए एक रेडियो मिर्ची की तरह Nalin academy को शेयर और सब्सक्राइब करते रहें और आगे बढ़ाएं, आप लोग सपोर्ट करें। तो इसी बात पे शुरू करें कि निकल उत्प्रेरक का उपयोग करते हुए वनस्पति तेलों का हाइड्रोजनीकरण निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है, तो यहाँ हो जाएगा संकलन अभिक्रिया का उदाहरण है। तो यहाँ बात उन्नीस की निम्नलिखित में से हाइड्रोजन के बड़े खंडों को कौन अवशोषित जो है करेगा, ये हो जाएगा पैलेडिनियम का कोलाइडी विलियम। निम्नलिखित में से कौन सा हाइड्रोजन गैस का रंग है, तो यहाँ बीस का हो जाएगा डी, रंगहीन है। तो बात करते हैं कि जब हाइड्रोजन के निर्माण के लिए रक्त तप्त लोहे की रॉड के ऊपर भाप गुजार कर रासायनिक अभिक्रिया समीकरण को संतुलित किया जाता है तो समीकरण के बाएं पक्ष में पानी के अंगुलियों की संख्या कितनी होती है, तो यहाँ होती है चार होती है, ठीक है। नेक्स्ट है कि जल का एक उत्कृष्ट विलायक है क्योंकि इसके अणु जो हैं आपके हो जाएंगे अधिक, अत्यधिक ध्रुवीय हो जाएगी। आयतन के अनु-, अनुपात में जल में हाइड्रोजन व ऑक्सीजन का अनुपात होता है, तो यहाँ आंसर हो जाएगा आपका टू पॉइंट वन, टू अनुपात वन। भाग, भार के अनुपात में जल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का वो आयतन के अनुपात था, इसमें भार के है, तो भार में आपका हो जाएगा वन अनुपात एट। वही बात करें शुद्ध जल होता है तो शुद्ध जल आपका होता है उदासीन होता है। शुद्ध जल का पीएच मान की यहाँ बात कर लेते हैं तो यहाँ शुद्ध जल का पीएच मान आपका हो जाएगा सेवन हो जाता है।
ठीक है, वही बात करते हैं कि इस जल का घनत्व किस तापमान पर सर्वाधिक होता है, यहाँ ये पूछा जा रहा है। थोड़ा इसको ऐसे कर देते हैं। हाँ, तो जल का घनत्व किस तापमान पर जो है सर्वाधिक होता है, तो आंसर हो जाएगा आपका D four degree centigrade. Zero degree centigrade से लेके सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करने पर पानी का घनत्व जो है चार डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ता है और फिर घटता है। हाइड्रोजन सल्फाइड या हाइड्रोजन क्लोराइड की तुलना में जल का उच्च क्वथनांक जो है किसके कारण होता है, तो ये आपका हाइड्रोजन आबंधन के कारण होता है। नेक्स्ट है कि जल का रासायनिक सूत्र जो यहाँ पूछा जा रहा है, तो आपको बताने की जरूरत नहीं, हाइड्रोजन ऑक्सीजन एच टू ओ। किस तत्व के परमाणु हाइड्रोजन के साथ मिलकर जल बनाते हैं, तो आंसर हो जाएगा यहाँ ऑक्सीजन हो जाएगा। पानी में नमक मिलाने पर पानी का क्वथनांक और हिमांक जो है आपका हो जाएगा बढ़ और घट जाएंगे। ग्रामीण क्षेत्रों में जल का कीटाणु नाशन किया जाता है, तो यही आपका सोडियम सल्फेट होगा। नेक्स्ट है थर्टी फोर कि पोटेशियम परमैंगनेट जल को क्या करता है, यहाँ थर्टी फोर पे आ चुके हैं, तो यही इसका आंसर जो है आपका हो जाएगा, यहाँ ये हो जाएगा कीटाणु रहित बना देता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत का चालक है, तो आंसर हो जाएगा लवण जल विद्युत का। कठोर जल को मृदु बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस सोडियम यौगिक का उपयोग जो है किया जाता है, है जिसका आंसर आपका हो जाएगा ये N A two C O three का। एक नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का क्या कार्य होता है, तो होता है ये न्यूट्रॉन की गति को कम करता है। नेक्स्ट है कि न्यूक्लियर रिएक्टर में भारी जल का प्रयोग शीतलक के रूप में किया जाता है, तो यह भारी जल जो है आपका यह कह रहा है कि हाइड्रोजन की भारी आइसोटोप से युक्त जल होता है। भारी जल का ये रासायनिक सूत्र बोल रहा है तो डी टू ओ हो जाएगा आपका। भारी जल का अनुभार क्या होता है, तो भारी ये चौवालीस आ गया, तो भारी जल का आपका हो जाता है बीस अनुभार होता है। पानी में क्या होने पर उससे भारी जल जो है ये कहा जाता है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा कि ये हाइड्रोजन का भारी समस्थानिक है, इसीलिए उसको भारी जल कहा गया है। नेक्स्ट है कि भारी जल एक प्रकार का ये क्या है, तो ये एक प्रकार का मंदक है और वही बालों को ब्लीचिंग में प्रयुक्त होता है, तो बालों में के ब्लीचिंग में प्रयुक्त होता है, ये आपका हो जाएगा ऑक्जेलिक अम्ल होता है, सॉरी सॉरी बालों को ब्लीचिंग में प्रयुक्त होता है ना, तो यहाँ आंसर आपका हो जाएगा सी हाइड्रोजन परऑक्साइड होता है। पुराने तेल चित्रों के रंगों को फिर से उभारने के काम में कौन आता है, तो यही आपका हो जाएगा हाइड्रोजन परऑक्साइड ही हो जाएगा। वही नेक्स्ट पे बात करते हैं कार्बन एक क्या है, तो कार्बन एक आप इसको बोल सकते हैं अधातु बोल सकते हैं। नेक्स्ट है कि सभी जैव यौगिकों का अनिवार्य मूल्य तत्व की बात करें तो ये ऑक्सीजन है आपका।
चलिए नेक्स्ट है कि आपका फोर्टी नाइन हो चुका है, फिफ्टी पे आ चुके हैं। तो कार्बन परमाणु होते हैं, तो कार्बन परमाणु सिक्स सी, सिक्स पी और सिक्स एन होते हैं। वही फिफ्टी टू में आ गए कि फिफ्टी टू में आपका दिया हुआ है कि हाइड्रोजन के साथ सबसे अधिक यौगिक निम्नलिखित में से किस तत्व द्वारा होता है, तो ये आपका हो जाएगा कार्बन के द्वारा होता है। वही बात करते हैं फिफ्टी थ्री की एक ही रासायनिक तत्व के विभिन्न प्रारूप होते हैं तो उसे जो है क्या कहा जाता है, तो उसको हम लोग जो कहेंगे अपरूप कहते हैं। नेक्स्ट है वह गुण जिसके कारण एक ही तत्व कई रूपों में बना, में बना होता है, बन जाता है, तो क्या कहलाता है, तो फिफ्टी फोर का हो जाएगा वो अपरूपता कहलाता है। वही बात करें हीरा और ग्रेफाइट कार्बन के अपरूप हैं। वही हीरा ग्रेफाइट कार्बन जो है कि परमाणु के बने होते हैं, इसको हटा देते हैं, ये कार्बन कार्बन दिया हुआ है और थोड़ा अच्छा से इसमें इसको पीडीएफ नहीं बनाया गया है, यहाँ पर थोड़ा हो गया है, तो इसलिए निम्न में से कौन सा मूल्य तत्व है यहाँ ये पूछा जा रहा है, तो मूल्य तत्व की यहाँ बात कर लें तो आपका आंसर हो जाएगा हीरा। कार्बन का शुद्ध रूप क्या है, हीरा ही हो जाएगा आपका। निम्नलिखित में कौन सा अवयव होता है कठोर है, तो हीरा ही आंसर हो जाएगा आपका। हीरे के संबंध में कितने कैरेट क्या होता है यहाँ पूछा जा रहा है, तो यहाँ आपका आंसर हो जाएगा भार यहाँ आपका होता है। वही सिक्सटी फोर पे आते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का एक रूप नहीं है, तो सिक्सटी फोर के आंसर हो जाएगा आपके बी हेमाटाइट नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा धातु विद्युत का सुचालक है, तो यहाँ आंसर हो जाएगा ग्रेफाइट। निम्नलिखित में से किसको पेंसिलों में प्रयुक्त किया जाता है, तो आंसर हो जाएगा आपका सिक्सटी सिक्स का आपका ग्रेफाइट। पेंसिल आप जो लिखते रहते हो बच्चे वाला कखा का वो वाला बात हो तो उसमें ग्रेफाइट रहता है। शुष्क सेल जिसको ड्राई सेल इंग्लिश में बोला गया है कि धनात्मक क्षर होती है, तो ये होती है आपकी ग्रेफाइट की। और निम्नलिखित में से कौन सा एक अच्छा स्नेहक है, तो आंसर हो जाएगा ग्रेफाइट चूर्ण। न्यूक्लियर रिएक्टर के प्रयोग किए जाने वाला विमंदक यहाँ पूछा जा रहा है, तो आंसर है ग्रेफाइट। रेडियो कार्बन डेटिंग से किसका निर्धारण होता है, जीवाश्मों की आयु का निर्धारण होता है। चलिए यहाँ से आपके लिए कुछ सही हो गया कि कच्ची चीनी को रंगविहीन करने हेतु प्रयोग किया जाता है, तो सेवेंटी वन में आंसर आपका हो जाएगा एनिमल चारकोल। वही रक्त तप तप्त कार्बन पर जलवाष्प प्रभावित करने पर प्राप्त होता है, तो क्या प्राप्त होता है, होता है आपका जल गैस। किसका निरीक्षण जो है अपवर्तनांक जीरो फोर टू है, तो हीरा का हो गया। हीरे का वो जवाहरात के रूप में उपयोग की उपयोग उसके किस गुण पर निर्भर करता है, तो वही बात करें सेवेंटी फोर का आंसर आपका हो जाएगा अपवर्तनांक पर जो है निर्भर करता है। वही बात करें कार्बोरेडियम कार्बोरेंडम निम्नलिखित में से किसका दूसरा ये नाम है, सेवेंटी फाइव का सी हो जाएगा सिलिकॉन कार्बोडाइट का इसका नाम है। वही बात करें कोयले के निम्नलिखित में से प्रकार किस एक में शेष प्रकारों की अपेक्षा अधिक प्रतिशत अंश कार्बन, किसमें अंश जो है वो कार्बन है, ये पूछा जा रहा है, अंश कार्बन की मात्रा पाए जाते हैं। तो यहाँ सेवेंटी सिक्स का हो जाएगा आपका एंथ्रासाइट की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में कौन सा एक जो है भूरा कोयला है जो आर्द्रता की उच्च मात्रा के कारण कोयला होता है? तो आंसर आपका यहाँ जो है हो जाएगा सी लिग्नाइट। मुलायम कोयला के नाम से जाना जाता है किसे? तो मुलायम कोयला के नाम से जो है हम जानते हैं ये बिटुमिनस को जानते हैं। कोयला निर्माण की प्रारंभिक अवस्था क्या है? तो यह आपका पीट है। व्यावसायिक उपयोग में सर्वाधिक लोकप्रिय कोयला कौन सा है? तो वो आंसर हो जाएगा बिटुमिनस। निम्नलिखित में से कौन सा उच्चतम गुणवत्ता वाला कोयला है? तो आंसर आपका हो जाएगा ये एंथ्रासाइट हो जाएगा। वही बात करें निम्नलिखित में से कौन सी किस्म की कोयले जो है इसमें नहीं है। अच्छा, इसमें से कौन एक कोयला का किस्म नहीं है यहाँ पूछा जा रहा है। तो आपका पीट लिग्नाइट सब है, डोलोमाइट नहीं है। निम्नलिखित में से कौन वायु प्रदूषक सर्वाधिक हानिकारक है? तो आंसर हो जाएगा यहाँ आपका कार्बन मोनोऑक्साइड। वाहनों से निकलने वाले प्रदूषित गैस कौन से कार्बन मोनोऑक्साइड होता है। निम्नलिखित में से कौन सी गैस जो है वायु को सबसे अधिक प्रदूषित यहाँ करता है? यहाँ पूछा यह जा रहा है, तो प्रदूषित करने वाला आपका हो गया कार्बन मोनोऑक्साइड ही आपका आंसर हो जाएगा। वही बात करते हैं नेक्स्ट की निम्न में से कौन सी गैस जो है रक्त में ऑक्सीजन ले जाने की क्षमता को यहाँ कम करती है? तो एट्टी सिक्स का आंसर हो जाएगा आपका ही कार्बन मोनोऑक्साइड काम करती है। नेक्स्ट नीली ज्वाला के साथ जलने वाली गैस की बात करते हैं तो कार्बन मोनोऑक्साइड ही है। तो इसमें आपको थोड़ा याद करने के लिए आसान हो जाएगा कि एक ही ए, एक ही आंसर का इतना सारे क्वेश्चन है तो शायद आपके लिए आसान हो, लेकिन हाँ एग्जाम में तो ये ऐसा नहीं आने वाला है कि बार बार कार्बन मोनोऑक्साइड ही हो, तो आपको बस याद करते रहना है, याद हो जानी चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा वायु प्रदूषक ऑक्सीजन की अपेक्षा अधिक शीघ्रता से रक्त के हीमोग्लोबिन में जो है घुल जाता है? यहाँ ये पूछा जा रहा है। तो यहाँ घुलने वाला आपका हो जाएगा यहाँ सी कार्बन मोनोऑक्साइड ही जो है घुल जाता है। चलिए नेक्स्ट पे वहाँ बात करते हैं। नेक्स्ट आपका एट्टी नाइन कि वातावरण की वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा की बात करें zero point zero three percent है। निम्नलिखित में गैसों में कौन सी प्रकाश संश्लेषण क्रिया के लिए जो है आवश्यक है? तो यहाँ आपका आंसर हो जाएगा बी कार्बन डाइऑक्साइड। वैश्विक ताप की वृद्धि के लिए निम्न में से कौन सा गैस का योगदान अधिकतम है? तो 91 का हो जाएगा ये कार्बन डाइऑक्साइड ही हो जाएगा। प्रकाश संश्लेषण में पौधे द्वारा निम्न में से कौन सी गैस उपयोग में जो है वो होता है? तो वही 92 का आंसर हो जाएगा बी सी ओ टू हो जाएगा आपका आंसर। चलिए यहाँ नेक्स्ट 93 पे आते हैं। तो ये 93 है कि रात को पेड़ के नीचे सोने की सलाह नहीं दी जाती है क्योंकि, तो यहाँ क्यों नहीं दी जाती है? यहाँ देखिए कार्बन डाइऑक्साइड का मोचन होता है, मतलब कि रात को जो है पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। वही बात करें कार्बन डाइऑक्साइड गैस जल से अभिक्रिया करके क्या बनाता है? तो यहाँ आंसर आपका हो जाएगा बी कार्बनिक अम्ल बनाता है। 95 है कि आग बुझाने के लिए प्रयुक्त गैस कौन सा हो गया? तो कार्बन डाइऑक्साइड से ही आग आप बुझा सकते हो।
किसी उपस्थिति के कारण चूने का पानी वायु में रखने पर दूधिया हो जाता है, तो ये आपका कार्बन डाइऑक्साइड। बियर को भंडारित करने से पहले उसमें कौन सी गैस जो है मिलाई जाती है, जिसका आंसर आपका हो जाएगा सी ओ टू मिलाई जाती है। मृदु पेयों में दाब के अंतर्गत निम्नलिखित में से गैसों में से कौन उपस्थित रहता है मृदु पेय में, तो जिसका आंसर आपका ये हो जाएगा सी ओ टू रहता है। सोडा वाटर में प्रयुक्त गैस कौन सी है, तो आंसर आपका सी ओ टू ही है। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड का अधिक सामान्य नाम क्या है, तो आंसर आपका सी शुष्क बर्फ है। तो ये सबसे प्रश्न आते ही रहते होंगे, ऐसा नहीं है कि नहीं आते हैं। वही है कि गेहूं के आटे में यीस्ट मिलाकर डबल रोटी बनाने में वह स्पंजी तथा कोमल हो जाता है, क्योंकि उसमें वो सी ओ टू जो है बन रहता है, इसी कारण वो कोमल हो जाता है। तो चलिए इसी बात पर नेक्स्ट पे अब आते हैं कि गैसों के निम्न समूहों में कौन सा हरित प्रवाह, हरित घर प्रवाह को योगदान करता है, तो इसका आंसर आपका ये हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन यहाँ करता है। ग्लोबल वार्मिंग की यहाँ बात करने के लिए उत्तरदायी गैस कौन सा है, तो 103 में आंसर आपका ये हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। लगभग 70% डिग्री सेंटीग्रेड पर सोडियम बाइकार्बोनेट क्रमिक अपघटन का गुण प्रदर्शित करता है, जो इसे बेकरी उत्पादों के लिए उपयोगी बनाता है। तो सोडियम बाइकार्बोनेट के इस उपयोग के लिए जिम्मेदार अपघटन उत्पादक कौन है, तो आंसर है कार्बन डाइऑक्साइड ही है। <clears throat> तो ये नेक्स्ट यहाँ बात कर लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सोलर सेल में के उपयोग में किया जाता है, जिसका आंसर आपका सिलिकॉन हो जाएगा। ट्रांजिस्टर बनाने के लिए कौन सा प्रयुक्त पदार्थ कौन सा है, तो ये है सिलिकॉन है। सिलिकॉन है क्या, अब इसके बारे में बात की गई है, तो ये अर्धचालक है। ठीक है, ज़्यादा कंफ्यूजन होने की बात नहीं है। वही करते हैं बात की निम्नलिखित में कौन सा सिलिकॉन सिलिकॉन डाइऑक्साइड का एक गुण है, यहाँ पूछा जा रहा है, तो इसमें हो जाएगा आपका सी, इसे गलनांक उच्च होता है। कृत्रिम हीरा के नाम से किसे जाना जाता है, जिसका आंसर डी है सिलिकॉन कार्बाइड को। तो क्वार्ट्ज का प्राथमिक घटक निम्नलिखित में से कौन सा है, जिसका आंसर आपका हो जाएगा सी सिलिका। कांच क्या है यहाँ आपको बताना है। कांच आपका एक अतिशीतक तरल पदार्थ है, इसे कांच है। विभिन्न प्रकार के कांच निर्माण में प्रयुक्त होने वाला मुख्य घटक कौन सा है, जिसका आंसर आपका हो जाएगा ये सिलिका। सिलिका जो है जेल से भरी एक छोटी थैली गोलियों की अथवा पूर्ण चूर्ण रूप की औषधि की बोतलों में अक्सर पाई जाती है, क्योंकि सिलिका जेल जो है ये एक आपका नमी ये सूखती है, इसीलिए। वह 114 है कि प्रतिशतता के आधार पर वायुमंडल में सर्वाधिक पाए जाने वाली गैस कौन सी है, यहाँ तो 114 में आपका आंसर जो है यहाँ ये हो जाएगा नाइट्रोजन है। वायुमंडल में कितने प्रतिशत नाइट्रोजन जो है मौजूद हैं, तो ये आपके हो जाएंगे अठहत्तर परसेंट सबसे ज़्यादा पाई जाती है। जलती हुई सीख को नाइट्रोजन से भरे जार में ले जाने पर जो है यह बुझ जाती है। और बात करें कि कृत्रिम गर्भाधान के लिए बैलों के वीर्य को रखा जाता है, तो ये कहाँ रखा जाता है, किसमें रखा जाता है, इसकी <clears throat> पूछा जा रहा है, तो ये जो है द्रव नाइट्रोजन में रखा जाता है। वायु का मुख्य संगठन कौन सा है, तो यहाँ पर रख देते हैं। तो वायु का मुख्य संगठक पूछा जा रहा है, तो वायु का मुख्य संगठक जो है आपका हो जाएगा आंसर यहाँ ये हो जाएगा नाइट्रोजन। फ्लैश बल्बों में किसे वायुमंडल में मैग्नीशियम का तार रखा जाता है, तो यहाँ आंसर हो जाएगा आपका डी सी ओ टू यहाँ हो जाएगा आपका। क्या निम्नलिखित कौन सी गैस जो बिजली के बल्बों में ए, किया जाता है, 120 की यहाँ बात करें तो यहाँ नाइट्रोजन हो जाएगा, ठीक है। नाइट्रोजन की खोज करता है क्या बात कर लेते हैं, तो ये जब हो गए आपके रदरफोर्ड हो गए, क्योंकि अब बहुत बार नाइट्रोजन के बारे में जान गए ज़्यादा मात्रा में, लेकिन अब खोज करता कौन है, तो रदरफोर्ड है। क्रायोजेनिक द्रव की यहाँ बात कर लें तो क्रायोजेनिक द्रव जो है ये आपका ये हो जाएगा द्रव नाइट्रोजन को कहा गया है। चलिए वही नेक्स्ट पे बात करते हैं, 123 से अब ले आते हैं। तो यहाँ है बढ़ते हुए पौधे को निम्नलिखित में से किस तत्व की सबसे अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है, तो वही हो जाएगा आपका यहाँ नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है। निम्नलिखित में से किसे प्राकृतिक रेशम का एक घटक कौन सा है, तो यहाँ आंसर आपका हो जाएगा नाइट्रोजन। आलू के चिप्स में प्लास्टिक जो है फूले हुए रहते हैं, लेकिन चिप्स बहुत कम रहता है, तो उसमें कौन सा गैस भर देता है लोगों को मूर्ख बनाने के लिए, बच्चों को, तो यहाँ आपका आंसर हो जाएगा यही हो जाएगा नाइट्रोजन वा, वातावरण में रहता है। जैविक ऊतकों के संचयन के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग जो है किया जाता है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा बी द्रव हीलियम का। वही 127 पे आते हैं कि नाइट्रोजन का विस्फोटक यौगिक यहाँ बात करें तो ये आपका एन सी आई थ्री हो जाएगा। वही करें निम्नलिखित में से किस उर्वरक में नाइट्रोजन की प्रतिशतता मात्रा सबसे अधिक होती है, तो 128 का आंसर आपका ये हो जाएगा यूरिया की होती है। आकाश में बिजली चमकने पर कौन सी गैस उत्पन्न होती है, तो 129 में आंसर आपका हो जाएगा बी एन एन ओ। वही बात करते हैं कि प्रकाश रासायनिक रासायनिक धूम कोहरे बनने के समय कौन सा एक गैस उत्पन्न होता है, तो 130 में हो जाएगा नाइट्रोजन ऑक्साइड, और यहाँ एनओ जो हो गया आपका नाइट्रोजन ऑक्साइड हो गया, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक रूप में वायुमंडल में पाए जाने वाली ग्रीन हाउस गैस नहीं है, तो वही यहाँ आपका आंसर हो जाएगा आपका ये हो जाएगा नाइट्रोजन ऑक्साइड नहीं है। तड़ित के कारण निम्न में से कौन सी प्रतिक्रिया होती है, तो यहाँ आपकी प्रतिक्रिया जो होती है नाइट्रोजन एवं ऑक्सीजन की प्रतिक्रिया से नाइट्रोजन का ऑक्साइड में बनता है।
बात है नाइट्रस ऑक्साइड निम्नलिखित में से किसका एक रासायनिक नाम है? तो यही बात कर लें आपका लाफिंग गैस का एक नाइट्रस ऑक्साइड है। पूछ देता है कि लाफिंग गैस है इसमें कौन सी गैस होती है, तो ये आपका जो है इसमें नाइट्रस ऑक्साइड होती है। निम्नलिखित में से किसे है हंसी पैदा करने वाली गैस? तो नाइट्रस वही हो गया लाफिंग गैस जिसको बोलते हैं नाइट्रस ऑक्साइड। निम्नलिखित में से इसको क्या करना है, विचार में लाना है। देखते हैं कौन क्या है, मिला लेते हैं आगे। सबसे पहले विचार करना है आपको, क्या विचार करना है इससे पढ़ के पता चलेगा। तो 135 यहाँ आ गए तो कार्बन मोनोऑक्साइड है, एक नाइट्रोजन ऑक्साइड है और ओजोन है और एक सल्फर डाइऑक्साइड है। तो बोल क्या रहा है कि वातावरण में, अच्छा हाँ यहाँ देखिए लिखा हुआ है कि वातावरण में उपयुक्त किनके अधिकता होने में अम्ल वर्षा, अच्छा अम्ल वर्षा देख नाइट्रोजन को देखो सल्फर की होती है, दो और चार आंसर हो जाएगा। तो यहाँ बी आंसर आपका हो जाएगा 135 का बी आप देख सकते हैं। तो कौन कौन एक है, नाइट्रोजन ऑक्साइड और सल्फर, ये सब जो है आपके अम्ल वर्षा के कारण होते हैं। तो मार्बल कैंसर क्या है? तो मार्बल कैंसर की बात करें तो ये अम्लीय वर्षा के कारण मार्बल का क्षरण होता है, ये मार्बल कैंसर आपका हो गया। बात अब, अब करते हैं नेक्स्ट। अब बात है यहाँ नाइट्रोजन की बात कर लेते हैं कि अमोनिया में उपस्थित होता है क्या? तो अमोनिया में उपस्थित आपका जो है ये होता है आपका नाइट्रोजन और हाइड्रोजन होता है। वही बात करें वन थर्टी एट कि हैबर विधि द्वारा औद्योगिक पैमाने पर किसका उत्पादन किया जाता है? तो यह अमोनिया का उत्पादन जो है किया जाता है हैबर विधि द्वारा। चलिए वही बात करते हैं, वो एक सौ उनचालीस पे आ गए। हैबर विधि के द्वारा अमोनिया का उत्पादन में किस उत्प्रेरक का जो है उपयोग किया जाता है? तो वही थर्टी नाइन के यहाँ बात करें तो आपका हो जाएगा आपका लोहा का किया जाता है। अमोनिया का एक गुणक कौन सा है, गुण बताना है आपको वन थर्टी फोर्टीन। तो ये जलीय विलयन में लाल लिटमस को नीला कर देता है। जल में आसानी से घुलनशील कौन है? तो ये आपका है अमोनियम जो है घुलनशील है। एन एच थ्री में इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन की संयोजकता कितनी होती है? तो ये ए तीन होती है। वही अश्रु गैस की हम बात करें उसमें लाफिंग गैस था, नाइट्रस ऑक्साइड था, लेकिन अब यहाँ क्या है, अश्रु गैस है। तो वन फोर्टी थ्री की यहाँ बात कर रहे हैं, तो यहाँ अश्रु गैस कौन है? तो ये आपका अमोनिया ही है। पीतल के बर्तन के कलाई के परत जो रहता है गर्म करते समय के गर्म बर्तन के सफाई के लिए अमोनियम क्लोराइड के चूर्ण से निकलते निकलने वाला धुआं है, तो कौन सा है ये है आपका? तो ये आपका आंसर हो जाएगा यहाँ आपका डी हो जाएगा, अमोनिया व हाइड्रोक्लोरिक एसिड हो जाता है, जो आप साफ करते होंगे, प्रचार भी देता होगा नींबू का बर्तन, इस सब में आपका अमोनिया ये सब रहता है सफाई के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है कि एक अज्ञात गैस जल में शीघ्रता से घुल जाती है। गैस युक्त जलीय घोल में लाल लिटमस को नीला कर देता है। यह गैस हाइड्रोजन क्लोराइड के साथ सफ़ेद धूम्र भी देती है। यह अज्ञात गैस कौन है जो ये रासायनिक में बताया गया है आपको, तो कौन सी है? तो ये जो है आपका हो जाएगा यहाँ एन एच थ्री आपका हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्या बात कर लें कि हैबर विधि द्वारा अमोनिया का निर्माण के लिए उपयुक्त दशाएं, तो ये आपका उच्च दाब व निम्न दाब है। एक्वारेजिया अवतल में वन अनुपात थ्री के अनुपात में निम्नलिखित में किसका मिश्रण हो यहाँ होता है? तो यहाँ आंसर आपका हो जाएगा एच एन ओ थ्री और एच सी आई का। सोना किस अम्ल में घुल जाता है? तो ये आपका है अम्ल राज्य में घुल जाता है सोना। सोने और चांदी का शुद्धिकरण के लिए निम्नलिखित में किस अम्ल का जो है प्रयोग किया जाता है? वन फोर्टी नाइन का हो जाएगा यहाँ डी, नाइट्रिक अम्ल का होता है। फास्फोरस का अनुसूत्र कौन है? तो यहाँ आंसर हो जाएगा आपका पी फोर है। फास्फोरस की संयोजकता की यहाँ बात कर लेते हैं तो यहाँ आपका डी हो जाएगा थ्री वन और पाँच संयोजकता है। फास्फोरस का सबसे स्थायी अपरूप के यहाँ बात करते हैं तो यहाँ हो जाएगा आपका लाल फास्फोरस। फास्फोरस का सबसे अधिक अभिक्रियाशील रूप कौन सा है? तो यहाँ आंसर हो जाएगा आपका पीला और श्वेत फास्फोरस है। पीले फास्फोरस को सुरक्षित रखा जाता है तो ये रखा जाता है आपको जल में रखा जाता है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, वन फिफ्टी फोर हो जाएगा तो वन फिफ्टी फाइव पे आते हैं कि दिया सलाई जो मारते होंगे माचिस, तो उसमें कौन कौन सा प्रयुक्त होता है, क्या उसमें लगा रहता है दिया सलाई में? तो यहाँ लाल फास्फोरस रहता है जिसके कारण जलता है। हड्डियों और दांतों में जो लगभग फिफ्टी परसेंट क्या पाए जाते हैं? तो यहाँ जो है आपका कैल्शियम फास्फोरस ही रहता है, तब आपके दांत मजबूत होते हैं। वही बात करें कि फास्फोरस के अपरूपों में कौन स्फुरदीप्ति का गुण प्रदर्शित करता है? तो यहाँ हो जाएगा ये श्वेत फास्फोरस। वही बात करते हैं कि श्वेत phosphorus caustic soda N A O H के गर्म तथा सांद्र विलयन से अभिक्रिया करके बनाता है, क्या बनाता है? वन फिफ्टी एट आपका हो जाएगा फॉस्फीन बनाता है। मानव अस्थि का मुख्य तत्व जो है यहाँ क्या है? यहाँ आपका पी है। वही बात करें पक्षियों की हड्डियों का पाउडर उर्वरक के रूप में काम में लाया जाता है क्योंकि यह भरपूर मात्रा में जो है आपको फास्फोरस में देता है, इसलिए। अब जैसे कि बोलते हैं माचिस के तिल्ली के सिरे पर निम्नलिखित में से क्या होता है, जैसे कि आपको हम बता दिए थे, वो क्या था, वो माचिस में लाल फास्फोरस था, लेकिन यहाँ क्या है तो वन सिक्सटी वन में आपका आंसर यहाँ हो जाएगा। स, ये है सरेस व कांच पाउडर है, एक में अच्छा ये नीचे ऑप्शन दिया हुआ है तो ये बताते हैं क्या, एक सरेस व कांच पाउडर हो गया आपका, एक एन सफ़ेद फास्फोरस ये है ही नहीं, पोटेशियम हो गया आपका, एंटीमनी हो गया है, मतलब एक तीन चार हो जाएगा। युद्ध में धुएं का पर्दा बनाने के लिए इन निम्नलिखित में किसका प्रयोग किया जाता है? यदि आप मूवी में देखे होंगे तो युद्ध में सब जलाता है पर्दा को, धुआं वो मतलब गायब होने के फराक में रहता है, तो वो रहता है पी सी आई फाइव। वायुमंडल में कितने प्रतिशत जो है ऑक्सीजन मौजूद है? तो वन सिक्सटी थ्री में यहाँ आ चुके हैं। चलिए तो यहाँ बात करते हैं, ट्वेंटी वन परसेंट है। ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? वन सिक्सटी फोर में आंसर आपका हो जाएगा प्रिस्टले ने की थी, डी आंसर है आपका।
चलिए नेक्स्ट ये है कहा कि उस तत्व की पहचान कीजिए जो पृथ्वी की बाहरी परत में सबसे अधिक मात्रा में यहाँ पाया जाता है, तो 165 हो जाएगा ऑक्सीजन। निम्नलिखित में से गैसों में से कौन सी जो है एक ग्रीन गैस, अच्छा इसमें ग्रीन गैस नहीं है, ये आपको बताना है। इसका आंसर है ओ टू, ऑक्सीजन नहीं है, कार्बन डाइऑक्साइड सब है आपका एन ओ टू भी है, सी एच फोर भी, लेकिन ओ टू नहीं है। मानव को जीवन देने वाली ऑक्सीजन गैस कहाँ से आती है, तो ये आपको जो है बताना है कि ये आती कहाँ से है। तो 167 में हो जाएगा जल। ठीक है, गोताखोर सांस लेने के लिए किस गैसों के मिश्रणों का प्रयोग करते हैं, तो ये आपका करेंगे ऑक्सीजन ही करेंगे, लेकिन हीलियम साथ में रहेगा, जल में है तो। वही नेक्स्ट क्या बात करेंगे, निम्नलिखित में से क्या जलने में सहायक होता है, तो यहाँ आपका 169 का आंसर जो है हो जाएगा आपका ए, ऑक्सीजन सहायक होता है। अस्पतालों में कृत्रिम सांस लेने के लिए ये प्रयुक्त ऑक्सीजन निम्न गैसों का मिश्रण होता है, किसका होता है, जब ऑक्सीजन हॉस्पिटल में आप ऑक्सीजन लेते हो तो, तो यहाँ 170 का हो जाएगा ऑक्सीजन और हीलियम ही रहता है। ऑक्सीजन गैस में जलती हुई संठी ले जाने पर वह संठी, तो यहाँ संठी दिया हुआ ले जाने पर वह तेजी से प्रज्वलित हो जाती है। वही 172 है कि मानव शरीर में किस तत्व का जो है प्रतिशत सबसे अधिक है, ऑक्सीजन का है। ओजोन का प्रूफ क्या है, ऑक्सीजन ही है आपका। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस पायरोगैलोल के क्षारीय विलयन में से गुजरने पर बादामी घोल बनाती है, तो 174 का आंसर यहाँ आपका हो जाएगा ए, ऑक्सीजन बनाती है। चलिए वही 175 पे आते हैं कि 175 क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सी चांदी की सतह को काला कर देता है, कौन सी गैस है जो चांदी की सतह को काला कर देता है, तो ओजोन यहाँ जो है आपको ये आपका काला कर देती है। लेकिन वही बात करें कि निम्नलिखित में कौन सा है जो किसमें के इस्तेमाल के फलस्वरूप वातावरण की ओजोन परत का क्षरण होता है, तो ये आपका हो जाएगा क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो जाएगा। एक हाइड्रोफ्लोरो है वो नहीं होगा, क्लोरोफ्लोरोकार्बन यहाँ आंसर दिया हुआ है। वही नेक्स्ट क्या बात करें कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस ओजोन परत के ह्रास के लिए उत्तरदायी है, तो क्लोरोफ्लोरोन हो जाएगा कार्बन। नेक्स्ट है कि सुपरसोनिक वायुमंडल समताप में निम्नलिखित में से पदार्थ को विसर्जित करता है, तो 178 का ये हो जाएगा एन ओ एक्स। वायुमंडल में कौन सी गैस पराबैंगनी किरणों को अवशोषण कर लेती है, तो 179 का हो जाएगा ये ओजोन को। ओजोन बायोस्फीयर से बचाती है, किससे जो है वो बचाती है, तो 180 का आंसर हो जाएगा अभी अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाती है। ओजोन गैस में किस तरह की गंध होती है, तो ये आपकी हो जाएगी सरी मछली की तरह गंध होती है ओजोन में। गंधक जिसको सफल सल्फर बोलते हैं उसका अनुसूत्र यहाँ पूछा जा रहा है, तो अनुसूत्र आपका हो जाएगा एस एट आपका यहाँ अनुसूत्र है। वही बात करें
तो चलिए यहाँ एक सौ तिरासी पे आ गए। यहाँ तिरासी की गंधक के कितने परमाणु आपस में जुड़कर गंधक के वलय जैसी संरचना बनाती है, तो जिसका आंसर आपका हो जाएगा ए सॉरी सी आठ यहाँ आंसर आपका हो जाएगा। वही तांबा जिसको कॉपर बोलते हैं उसका शत्रु तत्व कौन है, तो गंधक यहाँ आपका शत्रु तत्व है।
वही नेक्स्ट यहाँ बात करते हैं वन एट्टी फाइव में कि रबर को सल्फर के साथ गर्म किया करके उसकी गुणवत्ता को बढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो वलनीकरण कहा जाता है। रबर को वलनीकृत करने के लिए प्रयुक्त तत्व कौन से हैं? तो यहाँ आपका आंसर हो जाएगा सल्फर है। प्राकृतिक रबर को अधिक मजबूत तथा प्रत्यास्था बनाने के लिए हमें उसमें निम्नलिखित में से क्या मिलाया जाता है, यहाँ ये पूछा जा रहा है, तो इसको ऊपर कर देते हैं ताकि आप आराम से देख सकें। तो यहाँ वन एटी सेवन, यहाँ थोड़ा नंबर हट गया है, कोई बात नहीं, वन एट सेवन के यहाँ है, तो यहाँ आपको मिलाया जाता है, आपको सल्फर मिलाया जाता है। है वही वन एट्टी एट में आते हैं कि उबलती हुई गंधक को ठंडे जल में डालने पर क्या प्राप्त होता है? तो प्लास्टिक गंधक प्राप्त होता है। वह कौन सी गैस है जो स्वयं जलती है लेकिन जलने में सहायक नहीं होती है तथा जो सड़े अंडे जैसी गंध देती है? तो यहाँ आपका 89 का आंसर की यहाँ बात करें तो यहाँ आपका है हाइड्रोजन सल्फाइड आंसर हो जाएगा। ये आपका यहाँ कि निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण पीतल का रंग जो है हवा में फीका पड़ जाता है? तो 190 में हो जाएगा हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण यहाँ फीका पड़ जाता है। वही बात है कि पोटेशियम डाइक्रोमेट के अम्लीय घोल में हाइड्रोजन सल्फाइड गैस को प्रवाहित करने पर घोल का रंग क्या हो जाता है, कौन सा कलर का वो हो जाता है? तो हो जाएगा यहाँ हरा आंसर हो जाएगा, मतलब हरा हो जाता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में कौन सा जो है अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी है? तो एन टू और एस ओ टू यहाँ आपका उत्तरदायित्व है। चलिए वही नेक्स्ट पे बात करते हैं कि 193 की निम्नलिखित में से किसके द्वारा जो है औद्योगिक क्षेत्र में अम्ल वर्षा होती है? तो यहाँ ये आपको जो है बताएं दिए थे आपको 193 का हो जाएगा आपका एस ओ टू। वायु में किसकी अधिकता होने पर पेड़ों की पत्तियां जो है काली हो होकर गिर जाती है, ये आपसे यहाँ पूछा जा रहा है कि कोई आप देख रहे होंगे सूख कर काली होकर जो है गिर जाती है किसकी उपस्थिति के कारण, तो वो यहाँ रहता है आपका एस ओ टू ही रहता है। निम्नलिखित में से क्या लहसुन और प्याज में मौजूद मुख्य सक्रिय सल्फर युक्त यौगिक में से एक है, कौन है ये बता रहा है आपको, तो इसमें आपका एलिसिन रहता है उसमें। नेक्स्ट है कि अम्लीय पोटेशियम डाइक्रोमेट के विलयन में सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करने पर विलयन का रंग जो है कैसा हो जाता है? तो यहाँ आपका 196 है, तो 196 का यहाँ आंसर आपका हो जाएगा बी, यहाँ आपका हरा हो जाता है। 197 पे आते हैं कि सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल क्या कहलाता है, तो 197 में आंसर हो जाएगा आपका सी।
चलिए यहाँ 198 पर आते हैं कि एक शुष्क सेल में निम्नलिखित में से किसका इलेक्ट्रोलाइट्स की तरह इस्तेमाल होता है, तो यहाँ आंसर आपका हो जाएगा सी हो जाएगा, मैग्नीशियम क्लोराइड एवं जिंक क्लोराइड को जो है यहाँ यूज किया जाता है इलेक्ट्रोलाइट्स की तरह। रसायनों के सम्राट किसको कहा गया है, यहाँ पूछा जा रहा है रसायनों का सम्राट आपका सल्फ्यूरिक अम्ल को कहा गया है। और यहाँ नेक्स्ट है ऑयल ऑफ विट्रियोल का रासायनिक नाम क्या है, तो यहाँ आपका 200 हो चुका है, 200 का हो जाएगा एक सल्फ्यूरिक एसिड आंसर हो जाएगा। चलिए अब 201 पर आते हैं, ओलियम।
ओलियम क्या है ये यहाँ पूछा जा रहा है 201 में। तो ओलियम जो है आपका यहाँ आंसर हो जाएगा। ओलियम क्या है? तो ओलियम एक सद्रुम सल्फ्यूरिक अम्ल है। सल्फ्यूरिक अम्ल के औद्योगिक उत्पादन की विधि जो होती है उसको हम क्या कहते हैं? तो वो उसको कहा जाता है संपर्क विधि और लेड कक्ष विधि, मतलब दोनों कहा जाता है। वही 203 पर लिखा हुआ है क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से अम्लों में से किस अम्ल का उपयोग कार बैटरियों में किया जाता है? तो हाँ सही बात है, कार ये सब आप चलाते होंगे तो वो सल्फ्यूरिक अम्ल का ही जो यूज उसमें किया जाता है। निम्नलिखित में से किस खनिज अम्ल की खोज सबसे पहली हुई थी? तो सल्फ्यूरिक अम्ल की खोज तो हुई थी। वही नेक्स्ट है कि लेड संचायक बैटरी के अवशोषित होने पर क्या होता है? तो 205 में यहाँ हो जाएगा सल्फ्यूरिक एसिड की खपत होती है। ग्यारह कि चीनी पर सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल डालने पर वह झुलस जाती है, तो इस प्रक्रिया में चीनी का जो है ये क्या होता है, यहाँ ये पूछा जा रहा है। तो चीनी का निर्जलीकरण हो जाता है। कैरो अम्ल के नाम से किसे जाना जाता है? तो ये आपको हो जाएगा यहाँ H two S O five को यहाँ जो है जाना जाता है कैरो अम्ल के नाम से। वही 213 पे आ गए कि मार्शल आर्म के नाम से किसे जाना जाता है? तो मार्शल आर्म के नाम से यहाँ H two H two O eight को जाना जाता है। कौन सा हैलोजन तत्व जीनॉन के साथ मिलकर अधिक यौगिक को बनाता है? तो आंसर हो जाएगा फ्लोरीन यहाँ बनाता है। 215 है कि टेफ्लॉन में पाया जाने वाला हैलोजन कौन है? तो फ्लोरीन ही है। वही 216 में आते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा हैलोजन परिवार का सदस्य नहीं है? तो मोर्फिन यहाँ नहीं है। ठीक है, 216 का सी हो जाएगा आंसर आपका। 217 में आते हैं कि हैलोजन में सर्वाधिक अभिक्रियाशील कौन है? तो यहाँ फ्लोरीन सर्वाधिक अभिक्रियाशील में आता है। निम्नलिखित में से किस तत्व की विद्युत ऋणात्मक सर्वाधिक है? तो यहाँ आंसर आपका सी कहीं हो जाएगा, फ्लोरीन का विद्युत ऋणात्मक जो है सर्वाधिक है। वह उन्नीस में आते हैं कि निम्नलिखित में से किस तत्व में इलेक्ट्रॉनों को आकर्षित करने की प्रवृत्ति होती है? फ्लोरीन की होती है। निम्न में से किस गैस को अश्रु गैस की तरह काम में लिया जाता है? तो यहाँ आंसर आपका हो जाएगा सी एन टू। निम्नलिखित में से कौन सी गैस रंगीन होती है? तो यहाँ आपका आंसर हो जाएगा बी, क्लोरीन जो है रंगीन होती है। वही बात करते हैं कि सर्वाधिक इस्तेमाल में लाए जाने वाला विरंजक अभिक्रमक क्या है, यहाँ पूछा जा रहा है। तो दोस्तों बाईस के यहाँ आपका आंसर जो है हो जाएगा बी, आपका क्लोरीन हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस तत्व का उपयोग पानी के उपचार शुद्धिकरण के लिए किया जा सकता है? तो यहाँ आंसर हो जाएगा आपका सी, क्लोरीन का किया जाता है। वह 224 में कि तरल अवस्था में पाए जाने वाले अधातु कौन है? तो यहाँ 224 में आपका आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ब्रोमीन तरल अवस्था में पाए जाने वाला धातु है। निम्नलिखित में से कौन बिजली का अच्छा चालक नहीं है, यहाँ पूछा जा रहा है। तो अच्छा चालक नहीं, ब्रोमीन जो है अच्छा चालक नहीं है। कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व अधातु है किंतु चमकीला चमकीला भी है, यहाँ पूछा जा रहा है 226 में। तो यहाँ आंसर आपका हो जाएगा आयोडीन।
क्या है कि समुद्री शैवाल किसके महत्वपूर्ण स्रोत है? तो दो सौ सत्ताईस को हो जाएगा आयोडीन के। निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य ताप ठोस अवस्था में पाया जाता है? तो दो सौ अट्ठाईस का हो जाएगा सी आयोडीन। थायराइड के दूषित कार्यफलन को दूर करने के लिए आयोडीनकृत नमक साधारणतः निम्नलिखित में से किस रूप में दिया जाता है? तो दो सौ उनतीस का आपका जो है आंसर हो जाएगा यहाँ डी पोटेशियम आयोडाइड। नेक्स्ट है कि हाइड्रोफ्लोरिकम कांच की बोतल में नहीं रखा जाता है क्योंकि वह अभिक्रिया करता है। तो आंसर हो जाएगा कांच के सिलिकॉन डाइऑक्साइड से। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का एक अन्य नाम क्या है? तो यहाँ आंसर हो जाएगा म्यूरिएटिक अम्ल। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल अमाशय में विद्यमान अमाशयीय ग्रंथियों द्वारा स्रावित किया जाता है? तो दो सौ बत्तीस का आंसर है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। ग्लास किससे में घुलनशील होता है? तो कांच जो है ये किसमें घुलनशील होता है यहाँ पूछा जा रहा है दो सौ तैंतीस। तो आप सोच लिए तो ठीक है, यहाँ हो जाएगा आपका एच एफ में घुलनशील होता है। दो सौ चौंतीस में है कि भू पर्पटी में सबसे कम मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन है? तो यहाँ आपका हो जाएगा स्टैटिन जो है सबसे कम मात्रा में ये पाया जाता है। वह दो सौ पैंतीस पे आ गया कि अक्रिय गैसें जो है अन्य तत्वों में अभिक्रिया नहीं करती है क्योंकि, क्योंकि यह इसमें पूर्णतः युग्मित अस्थायी कोश है, इसलिए। और नेक्स्ट है कि दो सौ छत्तीस की किसी अक्रिय गैस के परमाणु की बाह्य कक्षा, तो दो सौ छत्तीस में जो है आपका आंसर है ये पूर्ण होती है बाह्य कक्षा, इसलिए अक्रिय गैस परमाणु की बाह्य कक्षा पूर्ण होती है। चलिए नेक्स्ट दो सौ सैंतीस उत्कृष्ट गैस जो है निष्क्रिय है क्योंकि ये जो है उनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास अस्थायी होता है और उनका आयनन विभव अधिक होता है, दोनों हो जाएगा। वही दो सौ सैंतीस में है कि अक्रिय गैसों की खोज करने का श्रेय किसे प्राप्त है? तो ये रैमजे को प्राप्त है। और वही बात करें कि हवाई जहाज में टायरों को चौड़ा करने में निम्नलिखित में से कौन सी गैस जो है प्रयुक्त होती है? तो वहाँ हो जाएगा आंसर आपका हीलियम। हीलियम के नाभिक में होता है क्या? तो हीलियम के नाभिक में जो दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन होता है। वही दो सौ इकतालीस की यहाँ बात करें कि मौसम विज्ञान संबंधी प्रेक्षण के लिए निम्नलिखित में से किसको गुब्बारे में भरने में उपयोग में लाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा आपका हीलियम। वही बात करें दो सौ बयालीस की साधारणतः द्रव ऊंचे तल से नीचे तल की ओर प्रवाहित होती है, निम्न में से कौन सा द्रव गिलास में रखने पर ऊपर की ओर चढ़ जाता है? तो ये आपका जो है आंसर हो जाएगा आपका दो सौ बयालीस का यहाँ आंसर हो जाएगा सी, द्रव हीलियम हो जाएगा।
चलिए दोस्तों ये क्या कर सकते हैं, बहुत बड़ा मिस्टेक है, बहुत क्वेश्चन इसमें छोड़ना पड़ रहा है दोस्तों। एक से करते हैं बकवास से फोटो के कारण, ताकि आप भी अच्छे से पढ़ सकें, इसलिए वो छोड़ना पड़ गया। उसको जो है teligram में हम mock test करवा देंगे, आप जाके कर सकते हैं। नेक्स्ट है कि दो सौ इकसठ यहाँ आ गया कि निम्न में से कौन सा जो है अर्धचालक है, दो सौ इकसठ यहाँ पूछा जा रहा है, तो यहाँ आंसर हो जाएगा जर्मेनियम एक अर्धचालक है। तापीय विद्युत केंद्र का मुख्य गैसीय प्रदूषक यहाँ बात करें तो यहाँ आंसर हो जाएगा S O four, S O two हो जाएगा। दिया सलाई की नोक में क्या होता है, तो दिया सलाई की नोक में यहाँ आपका लाल फास्फोरस होता है। वही है कि ओजोन की एक अणु में कितने ऑक्सीजन परमाणु जो है होते हैं, तो यहाँ तीन होते हैं। वनस्पति तेल से डालडा या वनस्पति घी बनाने में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया इस्तेमाल जो है की जाती है, तो आंसर हो जाएगा हाइड्रोजनीकरण। वनस्पति घी के औद्योगिक उत्पादन में कौन सी विधि काम में लाई जाती है, तो दो सौ छियासठ का आंसर हो जाएगा अपचयन। नेक्स्ट है प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम के प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाले समस्थानिक यहाँ कौन से हैं, तो आंसर हो जाएगा आपका ये हाइड्रोजन। यदि पृथ्वी के वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड न हो तो भूपृष्ठ का तापमान जो है यहाँ पूछा जा रहा है कि कैसा रहेगा, कैसा हो जाएगा, तो यहाँ सिक्सटी एट का आंसर जो है हो जाएगा आपका सी, वर्तमान से कम हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन ग्रीन हाउस गैस जो है कौन सी नहीं है। अच्छा, इसमें ग्रीन हाउस गैस कौन है ये पूछा जा रहा है कि ग्रीन हाउस गैस जो है कौन नहीं है, तो सिक्सटी नाइन में कार्बन डाइऑक्साइड नहीं है, क्लोरोफ्लोरो है, कार्बन मोनोऑक्साइड है। घातक जहर साइनाइड का रासायनिक नाम क्या है, तो साइनाइड का नाम जान ले, प्रूसिक एसिड जो है आपका ये जहर है साइनाइड का, ठीक है। जल का शुद्धतम रूप यहाँ पूछ रहा है कि शुद्धतम जल जो होता है, जल का शुद्धतम रूप कौन सा है, आपको इसमें बताना है। नल का जल, वर्षा का, भौम जल या आसुत जल, इसमें से शुद्धतम कौन है, तो यहाँ शुद्धतम आपका वर्षा का जल है। निम्नलिखित में कौन सा एक नाइट्रोजनीय उर्वरक नहीं है, तो यहाँ नहीं है आपका सुपर फास्फेट नहीं है। शैंपेन और सोडा में बुलबुले जो होते हैं वे होते हैं C O two. H two S O four के प्रयोग में किस रूप में नहीं किया जा सकता है, तो सेवेंटी सेवन फोर का हो जाएगा रोगाणुनाशी हो जाएगा। निम्नलिखित में सबसे सख्त कौन है, यहाँ ये पूछा जा रहा है, तो दो सौ पचहत्तर का हीरा हो जाएगा, सबसे सख्त है वो हो जाएगा आपका। वही बात करें ऑटोमोबाइल द्वारा जो है निष्कासित मुख्य नुकसानदेह गैस जिससे कि वायु प्रदूषक होता है, निम्नलिखित में से कौन सी है, इसमें ये पूछा जा रहा है, तो यहाँ आंसर आपका ये हो जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड। निम्नलिखित में से कौन सी गैस न्यूनतम तापमान पर द्रव में बदल जाती है, तो दो सौ सतहत्तर का ये हो जाएगा हाइड्रो, हाइड्रोजन जो है बदल जाती है। करते हैं कि बारूद का मिश्रण आपको यहाँ पूछा जा रहा है कि बारूद में कौन सा कौन सा मिश्रण है, तो नाइ-, नाइटर है, सल्फर और चारकोल का है। ग्रेफाइट में प्रत्येक कार्बन परमाणु में तीन अन्य कार्बन परमाणुओं से आबद्ध कैसे बनाते हैं, तो यहाँ आंसर आपका हो जाएगा बी, उसी तल में एक षट्कोणीय विन्यास बनाकर।
वही चलिए नेक्स्ट यहाँ बात कर लेते हैं कि हीरा और ग्रेफाइट के बारे में कि निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है हीरा और ग्रेफाइट में। तो यहाँ आंसर हो जाएगा आपका बी, हीरा और ग्रेफाइट के भौतिक और रासायनिक दोनों गुण भिन्न भिन्न होते हैं। वही बात करें दो सौ अस्सी के बाद इक्यासी में आते हैं। इक्यासी में क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा ग्रेफाइट का एक गुण नहीं है, तो दो सौ इक्यासी का आंसर आपका यहाँ हो जाएगा। इसका गलनांक जो है निम्न होता है, गुण नहीं है। कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है क्योंकि यह दो सौ बयासी यहाँ पूछा जा रहा है क्योंकि यह सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी पर आने देती है परंतु ऊष्मा को बाहर जो है नहीं जाने देती है। टू एट थ्री में है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है एक परमाणु तत्व नहीं है, यहाँ पूछा जा रहा है। तो इसमें से कौन सा एक परमाणु तत्व तत्व नहीं है, तो टू एट थ्री में आंसर हो जाएगा आपका आयोडीन नहीं है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है एक परमाणुक है। अच्छा, वो एक परमाणुक तत्व नहीं था, इसमें एट फोर में क्या पूछ रहा है कि एक परमाणुक है, तो यहाँ आंसर आपका हो जाएगा हीलियम। वही है वन टू एट्टी फाइव में है कि सामान्य अग्निशामक में कार्बन डाइऑक्साइड जो है किसके अभिक्रिया के कारण उत्पन्न होती है, तो वो होती है बी आंसर हो जाएगा सोडियम बाइकार्बोनेट और तनु H two S O four के कारण यहाँ होती है। वही एट्टी सिक्स में आ गए कि ग्रेफिन जो है होता है वो कार्बन का नैनो प्रतिरूप होता है, बी आंसर हो जाएगा। टू एट सेवन एक इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक बल्ब के निर्माण में किस कांच का जो है उपयोग किया जाता है, तो आंसर फ्लिट कांच का। निम्नलिखित में से कौन सी एक उत्कृष्ट गैस जो है नहीं है, तो टू एट्टी एट में हो जाएगा आपका हाइड्रोजन नहीं है। वही बात करते हैं कि अधातुएं अधातुएं जो है असमानता विद्युत की कुचालक होती है, परंतु ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होता है क्योंकि यह भंगुर है। पृथ्वी के वायुमंडल में प्रचुरता के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सी गैस दूसरे स्थान पर जो है आती है, तो यहाँ टू नाइन्टी का हो जाएगा ऑक्सीजन। चलिए वही अब खत्म होने वाला है, तीन सौ पे आ चुके हैं, लेकिन जो छूट चुका है पीडीएफ अच्छा नहीं बना उसको teligram पे आपको mock test करवा देंगे। निम्नलिखित में से अम्लों में से कौन सा खनिज एक अम्ल है, यहाँ 91 में पूछा जा रहा है, तो आपका आंसर है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। ब्रोमीन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ सही है, तो यहाँ सही आपका हो जाएगा समानता तापमान पर एक द्रव्य है। वही बात करें हैलोजन की बाहरी कक्षा में 93 यहाँ सात इलेक्ट्रॉन होते हैं। वही नेक्स्ट है कि स्फटिक जो है निम्नलिखित में से किसका क्रिस्टलीय रूप है, यहाँ पूछा ये जा रहा है, तो टू नाइन्टी फोर का यहाँ आंसर हो जाएगा सी सिलिका का।
वही 295 है कि निम्न में से किस तत्व को जो है लसानी परीक्षण द्वारा नहीं लगाया जा सकता है? तो 95 में आंसर हो जाएगा डी, फ्लोरीन को नहीं लगाया जा सकता है। सूर्य में पाए जाने वाली मुख्य गैस जो है कौन है? तो हाइड्रोजन और हीलियम। नेक्स्ट है कि परमाणुकता के संदर्भ में आर्गन जो होता है 297 आर्गन होता है, एक परमाणुक होता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी है? यह पहले से आंसर नहीं है। तो ग्लोबल वार्मिंग के लिए एक उत्तरदायी कौन है? तो ये आंसर हो जाएगा उपयोग सभी, मतलब मीथेन, मीथेन जलवाष्प, कार्बन डाइऑक्साइड सब। नेक्स्ट है कि हरित गृह गैस जो है ग्रीन हाउस, इसमें से कौन है ये पूछा जा रहा है। तो 299 का हो जाएगा आपका कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और सल्फर डाइऑक्साइड सभी है। नेक्स्ट है कि किन तीन तत्व हैं जिनका उपयोग रासायनिक उर्वरक में सर्वाधिक होता है? तो होते नाइट्रोजन, पोटेशियम और फास्फोरस का सर्वाधिक होता है। निम्न में से किन दो अभिकारकों के मध्य अभिक्रिया हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करेगी? तो मैग्नीशियम और हाइड्रोलिक हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। नेक्स्ट है कि प्रदूषण युक्त वायुमंडल को निम्न में से किसके द्वारा स्वच्छ किया जाता है? तो 302 का आंसर हो जाएगा ये ऑक्सीजन। भाप अंगार गैस किसका मिश्रण होता है? तो होता है ये कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन ग्रीन हाउस गैस इसमें नहीं है? यहाँ 304 आंसर हो जाएगा आपका, हाइड्रोजन नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा एक तत्व उत्कृष्ट गैस का उदाहरण है? 305 का आंसर हो जाएगा हीलियम उत्कृष्ट गैस का उदाहरण है। वही बात है कि हाइड्रो हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल का मुख्य उपयोग जो है किसमें किया जाता है? तो कांच के निक्षालन में ये किया जाता है। तो अब जो है आपका ये कंप्लीट होने वाला है, 307 जो है आ गए हैं, तो ज़्यादा अब नहीं है, कंप्लीटिंग हो जाएगा। तो निम्नलिखित में से कौन सा जो पूछ रहा है, कौन सा एक अपरूप का उदाहरण नहीं है? तो 307 का आंसर डी हो जाएगा, स्टील अपरूप का उदाहरण नहीं है। निम्नलिखित में कौन सा एक अर्धचालक भी नहीं है? तो यहाँ क्रिप्टॉन बी आंसर हो जाएगा, अर्धचालक नहीं है। निम्न में से कौन जो है अक्रिय गैस नहीं है? तो अब तीन सौ नौ का अक्रिय गैस कार्बन नहीं है। 310 में आगे कौन सा विद्युत का ऋणात्मक तत्व है? तो डी हो जाएगा, फ्लोरीन आपका ऋणात्मक तत्व है। ठीक है, तो यहाँ क्या क्या जाए, इस सबको जो है आपको टेस्ट करवा देंगे। 3 से 12 समूह वाले बल्बों को जो है तत्व संग्रह क्या कहा जाता है? 3 से 12 वाले समूहों को ये पूछा जा रहा है। तो आंसर यहाँ 312 का आंसर सी हो जाएगा, डी ब्लॉक कहा जाता है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, इसको प्लीज़ शेयर और सब्सक्राइब करें, ठीक है, कमेंट भी करें। नेक्स्ट आपका कौन रहने वाला है? अब तो केमिस्ट्री आपका बस एक लेसन और बचा हुआ है, कार्बनिक रसायन, उसके बाद कंप्लीट हो जाएगा। और ज्योग्राफी भी चल रहा है आपका, और फिर इसके बाद बायो जो आप कमेंट करेंगे वो चलेगा। तो आज के लिए इतना ही।